नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, यूपी पैट के एग्ज़ाम के बहुत कम टाइम बचा है और उसी कम टाइम को नज़र में रखते हुए हमने जीएस की क्लास के साथ साथ आपको डीआई की क्लास की प्रैक्टिस करानी शुरू कर दी है और हमारी अभी तक चार क्लासें हो चुकी हैं डीआई में। कल भी हमने दो ग्राफ कराए थे और आज की क्लास जो है हमारी क्लास नंबर पाँच है। यदि आपने सारी क्लासें फॉलो की तो आपको डीआई में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है दोस्तों, क्योंकि डीआई का मतलब होता है कि ज़्यादा पढ़ने से अच्छा है कम पढ़ो, परंतु क्वेश्चंस करने का तरीका सीख जाओ। ठीक है, अगर आपने क्वेश्चन करने का तरीका सीख लिया, आपने क्वेश्चन करना सीख लिया, तो फिर आपको कोई भी रोकने वाला नहीं है, क्योंकि आप तो बन जाओगे धुरंधर और बढ़िया वाले धुरंधर बन जाओगे। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं। क्या है क्लास, देखिए ये एक हमारा ग्राफ दिया गया है, ठीक है, और हमारा जो स्पेशल है ये यूपी पैट, यूपी पैट 2023 के लिए है। किसके लिए है भैया? ये यूपी पैट 2023 के लिए हमारा। अब एक विद्यालय जिसमें गणित, वाणिज्य, विज्ञान, अंग्रेजी और कला, ऐसे पांच डिपार्टमेंट दे रखे हैं, पांच विभाग दे रखे हैं, जिसमें 4500 छात्र जो है पढ़ते हैं। कितने छात्र पढ़ते हैं? 4500 पढ़ते हैं। फिर बाद में छात्र पढ़ते हैं, बाद में गर्ल्स और बॉयज़, बॉयज़ और गर्ल्स का रेशियो भी दे रखा है कि कितने का अनुपात में बॉयज़ और कितने का अनुपात में गर्ल्स पढ़ते हैं। परंतु आप ये ध्यान दो कि अब आपको क्वेश्चन करने से पहले ही देखो कि यहाँ पर मैं इसे थोड़ा छोटा कर देता हूँ इस तरीके से। ठीक है भाई, इस तरीके से मैं थोड़ा सा इसे छोटा करता हूँ जिससे कि आपको आसानी हो जाएगी, आसानी हो जाएगी क्वेश्चन को अच्छा हल्का बनाने में। तो अब आप ये देखिए कि अगर मैं यहाँ से क्वेश्चन बनाता हूँ तो अब आप ये ध्यान दो कि कला में कितने हो गए, एक और एक कितने हो गए टोटल दो, विज्ञान में कितने हो गए तीन और दो पाँच, ये आपको करना पड़ेगा। यहाँ कितना हो गया छः, गणित में कितने हो चुके हैं यहाँ पर, गणित में हो चुके हैं आपके, गणित में हो चुके हैं पाँच और वाणिज्य में हो चुके हैं आपके तीन, ये टोटल हो गया। अब जो भी हम करेंगे हम करेंगे क्वेश्चन के अनुसार। ठीक है दोस्तों, यानी कि ये 25 अगर गणित में है और यहाँ गणित 5 है तो यहाँ अनुपात 5 के बराबर 25 है, और 5 के बराबर अगर 25 है, 5 के बराबर अगर 25 है तो एक का मान कितना आएगा 5, एक का मान कितना आएगा 5। अब बॉयज़ और गर्ल्स अपने आप में बांट लेंगे जो भी परसेंटेज होगी। तो इसमें बॉयज़ और गर्ल्स की परसेंटेज क्या होगी, इसमें बॉयज़ और गर्ल्स की परसेंटेज क्या होगी मैं आपको बताता हूँ। बॉयज़ और गर्ल्स की परसेंटेज यानी कि बी और जी की परसेंटेज, यहाँ पर भी बी और जी की परसेंटेज, बी और जी की परसेंटेज, यहाँ पर भी बी और जी की परसेंटेज, बी और जी की परसेंटेज, यहाँ पर वी और जी की परसेंटेज, बी और जी की परसेंटेज, यहाँ पर भी बी और जी की परसेंटेज, बी और जी की परसेंटेज। अगर मैं कला में दो बराबर बीस तो कितना आ जाएगा, बॉयज़ आ जाएगा, दो बराबर है तो इसमें तो दस दस आ जाएगी परसेंटेज, यहाँ भी कितना आ जाएगा दस प्रतिशत, ठीक है, यहाँ भी कितना आ जाएगा दस प्रतिशत, दोनों में दस दस प्रतिशत आ जाएगा। अगर अंग्रेजी में छः है तो छः बराबर तीस है तो एक का मान पाँच, तो गर्ल्स का कितना आ जाएगा पाँच आ जाएगा, और बॉयज़ का कितना आ जाएगा? पच्चीस आ जाएगा। अलग अलग परसेंटेज निकाल लो, सवाल बहुत अच्छा अच्छा हो जाएगा। छः बराबर अंग्रेजी हो गया। फिर अगर हम गणित की बात करें तो गणित में पाँच है तो पाँच का मान पच्चीस है, पाँच का मान पच्चीस है तो गणित में बॉयज़ कितने हो जाएंगे? दो, यानी कि दस, दस परसेंटेज। गर्ल्स कितनी हो जाएंगे? पंद्रह, गर्ल्स कितनी हो जाएगी? पंद्रह प्रतिशत। ये काम आपको करना पड़ेगा, ठीक है भैया। अगर वाणिज्य में देखें तो वाणिज्य में कितना है? तीन, तीन बराबर कितना है? दस, तीन बराबर कितना है? पंद्रह, तो दो का मान कितना है, बॉयज़ का मान कितना है? दस, तो यहाँ पर दस आ जाएगा परसेंटेज, ठीक है। और एक का मान कितना आ जाएगा? पाँच परसेंटेज आएगा। हमने तोड़ लिया इन रेशियो के अनुसार, वो रेशियो रख लिए। विज्ञान में जो है वो कितना है आपका? पाँच है और यहाँ दस है, तो दो हो जाएगा और यहाँ से कितना आ जाएगा? छः और चार, तो बॉयज़ में आ जाएगा छः परसेंट और गर्ल्स में आ जाएगा चार परसेंट। तो हमने सारे परसेंट तोड़ लिए, ठीक है। ये काम करोगे तो बहुत ही आसानी हो जाएगी, फिर बार बार ये ग्राफ पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी बार बार। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या है बेटा, प्रश्न नंबर पहला, विज्ञान में पढ़ने वाले लड़कों की संख्या कितनी है? तो डायरेक्ट देखो विज्ञान में कितने लड़के हैं, छः, दस में से कितने परसेंट हैं? छः, तो हम डायरेक्ट कितना निकालेंगे? पैंतालीस सौ का छः बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो, पैंतालीस छंग दो सत्तर, कितना आ जाएगा? दो सौ सत्तर। यही हमारा आंसर है। अब बताओ हो गया ना इजी, एक बार मेहनत कर लो और उसके बाद सारे क्वेश्चन इजी। तो हमने बताया था कि ये कुल परसेंट पच्चीस है गणित की, तो यहाँ कितनी है? पाँच, पाँच बराबर पच्चीस है तो एक का मान पाँच, तो बॉयज़ कितने हैं? दो, तो दो पंजे दस, गर्ल्स कितनी है? तीन, तो तीन पंजे पंद्रह। हमने इन्हें गर्ल्स और बॉयज़ में तोड़ लिया, कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। और इसी तरीके से हमने बहुत ईजी तरीके से क्वेश्चन बना लिया, बहुत ईजी तरीके से क्वेश्चन बना लिया यहाँ से, ठीक है। अगर इसी में पहला क्वेश्चन हो गया हो तो आगे बढ़ें, इसी में आगे आगे बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन करने के लिए। पहला क्वेश्चन समझ गए, देखो पूछा था अंग्रेजी सॉरी विज्ञान में, पहला क्वेश्चन पूछा था विज्ञान में पढ़ने वाले लड़कों की संख्या कितनी, तो विज्ञान में जाइए, टोटल छात्र हैं दस, दस में से बॉयज़ कितने छः, कैसे पता चला? विज्ञान में पाँच बराबर दस है, यानी कि पाँच बराबर दस है तो एक का मान दो आ गया, ठीक है, दो परसेंट एक का मान। तो अगर हमें लड़के निकालने हैं तीन से गुणा करना पड़ेगा अनुपात से, तो कितना परसेंट आएगा? छः, और वही हमने लिखा था छः यहाँ, तो दो का मान कितना आ जाएगा? चार, और तीन का मान कितना आ जाएगा? छः। ये रेशियो में बटे हुए हैं, बटे हुए ने बांट दिए हमने, ठीक है भाई दोस्तों। इसी तरीके से हम क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर दो क्या है? क्वेश्चन नंबर दो, प्रश्न नंबर दो, प्रश्न नंबर दो क्या है? अंग्रेजी में पढ़ने वाले लड़कों व कला में पढ़ने वाले लड़कियों का अनुपात कितना है? तो अंग्रेजी में पढ़ने वाले लड़के, तो सबसे पहले लिख दो अंग्रेजी, अंग्रेजी, और फिर लिख दो अंग्रेजी, और फिर लिखो कला। तो कला में क्या पढ़ने वाले हैं? लड़कियां, यानी कि गर्ल्स, और अंग्रेजी में क्या पढ़ने वाले हैं? बॉयज़। तो यहाँ ही ढूंढ लो, अंग्रेजी कहाँ भाई? अंग्रेजी है, तो अंग्रेजी में क्या पूछे? बॉयज़, और अंग्रेजी में बॉयज़ का रेशियो कितना है? पच्चीस। हमने क्या लिख दिया यहाँ पर? पच्चीस, डायरेक्ट परसेंटेज। कला में क्या है? कला में जी, तो कला में दोनों तरफ दस ही दस है, तो हम यहाँ के लिख सकते हैं अनुपात दस। तो संख्या निकालने से आप बच जाओगे।
ये ऐसा तरीका बता रहा हूँ मैं, बहुत सॉलिड संख्या निकालने से बच जाओगे आप यहाँ। ठीक है भैया, तो परसेंटेज से परसेंटेज कैंसिल, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, आपका आंसर कितना आया? पाँच अनुपात दो। इतनी शॉर्ट तरीके से क्वेश्चन को बना सकते हो, इतने ही शॉर्ट तरीके क्वेश्चन को बना सकते हो, वरना तो आपको बहुत टाइम लगेगा। पैंतालीस सौ का पहले आप निकालोगे अंग्रेजी वाला तीस परसेंट, तीस परसेंट में से बॉयज़ अलग करोगे, फिर ऐसे ही कला में निकालोगे बीस परसेंट पैंतालीस सौ का, फिर उसका आधा आधा करोगे, बहुत टाइम लगता है। इसलिए रेशियो के अनुसार परसेंटेज को बांट लो आप अपने पेपर में, और फिर तो जो भी कुछ पूछा हो आप ऐसे कर दो। ठीक है भाई, तीसरा क्वेश्चन तो बहुत प्यारा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, सभी लड़कों का विद्यालय में पढ़ने वाली सभी लड़कियों से क्या अनुपात है? लो, सभी तो लड़के, लड़के अनुपात सभी लड़की, सभी लड़कियां के साथ अनुपात पूछा भैया, सवाल नंबर तीन में, प्रश्न नंबर तीन में। अब बताओ होगा ना होगा? बढ़िया हो जाएगा यार, क्यों नहीं होगा। चलो आप इसे जल्दी जल्दी जोड़ो, मैं इतना इंक डाल लूँ इसमें, मज़ा आएगा। अच्छे अच्छे सवाल कर रहे हैं, बहुत अच्छे अच्छे, एक एक ग्राफ को ऐसे समझ रहे हैं जैसे कि यही पेपर में आ जाएगा। अब देखो, सबसे पहले हम बॉयज़ बॉयज़ गिनते हैं, सबसे पहले हम बॉयज़ गिनते हैं, बॉयज़ यानी कि दस प्रतिशत और दस बीस हो गए हैं, बीस और छः छब्बीस हो चुके हैं, यानी कि दस दस छः, यहाँ पर फिर कितने हैं? दस, ठीक है भाई बॉयज़, यहाँ पर कितने हैं? पच्चीस, पच्चीस, पाँच विभाग हो गए, तो यहाँ पर तीस पचपन यानी कि पाँच दस और दस बीस और बीस तीस, तीस पचपन और छः इकसठ, तो इकसठ परसेंट तो आ गए बॉयज़। अगर सौ में से इकसठ घटा देंगे, सौ परसेंट में से इकसठ घटा देंगे तो कितना बचेगा? उनतालीस परसेंट। अब हम अनुपात निकाला, अनुपात ये इकसठ किसी से कटता नहीं है, इकसठ के कटता नहीं है, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? आपका आ जाएगा इकसठ अनुपात उनतालीस। संख्या निकालने की जरूरत नहीं बबुआ, बिल्कुल भी कोई भी संख्या निकालने की जरूरत नहीं है, आप बिल्कुल मत घबराओ, आप रेशियो को बांटो और क्वेश्चन करके देखो, हो जाएगा आपका आराम से। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्वेश्चन नंबर चार, विद्यालय में पढ़ने वाले, विद्यालय में अंग्रेजी में पढ़ने वाले छात्र गणित में पढ़ने वाले छात्रों का कितने प्रतिशत है? क्वेश्चन नंबर चार है, किसका है? का वाला पोर्शन मैंने बताया था बटे में रखते हैं, तो गणित में पढ़ने वाले छात्रों का, तो गणित में कितने छात्र पढ़ रहे हैं? पच्चीस परसेंट। तो हम संख्या नहीं निकालेंगे, केवल पच्चीस प्रतिशत लिखो। और किसका पूछा है यहाँ? विद्यालय में अंग्रेजी में पढ़ने वाले छात्र, अंग्रेजी कितने हैं? तीस, ऊपर लिख दीजिए तीस का परसेंटेज निकालना है सौ, इस परसेंट से कैंसिल, पच्चीस चौका सौ और तीन चौक बारह, तो कितने प्रतिशत है? एक सौ बीस प्रतिशत है भैया।
कितना प्रतिशत है? एक सौ बीस प्रतिशत। क्लियर हो गया, समझ में आ गया, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट सवाल नंबर पाँच, सवाल नंबर पाँच है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या है सवाल नंबर पाँच, ये कला में विज्ञान में पढ़ने वाले लड़के, कला और विज्ञान में पढ़ने वाले लड़के वाणिज्य व गणित में पढ़ने वाली लड़कियों से क्या अनुपात रखते हैं? तो पहला तो कला और विज्ञान, कला और विज्ञान में लड़के, तो कला में कितना है? कला में लड़के यानी क्या है? बॉयज़, बॉयज़। तो कला में बॉयज़ कितने हैं? देखो कला में बॉयज़ जो है वो दस हैं, विज्ञान में जो है वो कितने हैं? विज्ञान में जो है आपके वो है छः, तो कितना आ चुका है? सोलह प्रतिशत आ चुका है अनुपात। गर्ल्स में क्या क्या पूछे हैं? वाणिज्य और फिर गणित में, ये गर्ल्स का पूछा है। तो वाणिज्य में कितना है? देखो वाणिज्य में उधर देखो दस परसेंट है, दिख रहा है आपको दस, ठीक है, सॉरी गर्ल्स पूछी है वाणिज्य में, तो गर्ल्स कितनी है वाणिज्य में? पाँच प्रतिशत, ठीक है, पंद्रह में से। और गणित में कितनी है भैया? गणित में है गर्ल्स पंद्रह प्रतिशत, ठीक है भाई। तो अब आप खुद बताओ, यहाँ पर हो गया, यहाँ हो चुका है दस और आपका छः, ठीक है, सोलह, कितना हो चुका है? सोलह प्रतिशत। यहाँ पर कितना हो चुका है? पाँच और पंद्रह, कितना हो चुका है? पाँच और पंद्रह, ये हो चुका है बीस, कितना हो चुका है? बीस प्रतिशत। तो आप देखो परसेंटेज से परसेंटेज, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, आपका आंसर कितना आया? चार अनुपात पाँच। इस तरीके से हम सारे क्वेश्चन कर सकते हैं। अब मुझे बताओ क्या कहीं पैंतालीस सौ की ज़रूरत पड़ी? नहीं ना, सारे क्वेश्चन हो गए, पैंतालीस सौ की जरूरत नहीं पड़ी। यही होता है दिमाग से काम करना, ठीक है। आप पैंतालीस सौ से कर करके बार बार करके देखो क्या बेस से आपका ही वही आंसर आएगा जो हम बता रहे हैं, ठीक है। आप पैंतालीस सौ कर करके आप अपना माइंड कर लोगे ख़राब, अब वहाँ लगाते हो बहुत टाइम, टाइम नहीं लगाना। जब आपको अनुपात दे दो जो परसेंट है अनुपात में तोड़ लो परी, एक ही बार तो टाइम लगेगा वो भी थोड़ा सा, उसके बाद तो है फिर सारे क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे ईजी, समझ गए नहीं, सारे क्वेश्चन ईजी सोल्व हो जाएंगे। पहले ये जो अनुपात दिया है बॉयज़ और गर्ल्स का, उसमें परसेंटेज को तोड़ लो, तीस यहाँ के बराबर होगा टोटल के, कला बीस तो कला के बराबर होगा टोटल के, और तो कुछ है ही नहीं। इस तरीके से परसेंटेज तोड़ लो और उसके बाद सवाल हो जाएंगे सारे, ठीक है दोस्तों। तो अगर सेशन में मज़ा आया हो तो अपने दोस्तों को शेयर करो, और ये क्लासें लगातार चलती रहेंगी, आपको पता भी है आज हमारी पाँचवीं क्लास है, ठीक है दोस्तों। तो लगातार यही प्रयासरत रहना है, ठीक है। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और प्लेलिस्ट पूरी देख लीजिए, पूरी प्लेलिस्ट भी देख लीजिए तो अस्सी पचासी नंबर यूं ही आ जाएंगे चुप, ठीक है। पूरी प्लेलिस्ट देख लीजिए तो, क्योंकि करंट अफेयर और टोटल सब चीज़ पड़ी है इसमें, प्लेलिस्ट में पूरा मिक्सअप है, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नई क्लास पर, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।